दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, बीपीएससी की सड़सठवीं परीक्षा में अब पहले से ज़्यादा को मिलेगी नौकरी, वैकेंसी बढ़ी। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए पदों की संख्या बढ़ा दी है। अब 555 की जगह 575 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए गुरुवार से ही ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुकी है। इच्छुक अभ्यर्थी www.bpsc.bihar.nic.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि बीपीएससी सड़सठवीं परीक्षा में सबसे अधिक ग्रामीण विकास पदाधिकारी के 133, नगर विकास आवास विभाग में नगर कार्यपालक पदाधिकारी के 110, बिहार प्रशासनिक सेवा के अठासी, ब्लॉक एससी एसटी कल्याण पदाधिकारी के बावन, राजस्व अधिकारी के छत्तीस और पुलिस उपाधीक्षक के 20 पद शामिल है। अगली बड़ी खबर है, एक सप्ताह में आएगा बीपीएससी पैंसठवीं का रिजल्ट, चौदह विभागों के 423 पदों पर होगी नियुक्ति। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से पैंसठवीं सिविल सेवा का रिजल्ट एक सप्ताह के अंदर घोषित कर दिया जाएगा। आयोग की ओर से रिजल्ट को अंतिम रूप दिया जा रहा है। कुछ छात्रों का मेडिकल रिपोर्ट पीएमसीएच से आना है, रिपोर्ट आते ही रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। उम्मीद है कि दुर्गा पूजा के पहले पाँच या छह अक्टूबर तक रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। खबर, बिहार में तीन अक्टूबर तक बारिश का अलर्ट, अड़तीस जिलों में हल्की से मध्यम बारिश होगी, नमी वाली हवाएं बना रही है बारिश का सिस्टम। जी हाँ, मौसम विभाग ने बिहार में आने वाले तीन दिनों तक बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक तीन अक्टूबर तक राज्य के अड़तीस जिलों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं आने वाले चौबीस घंटे को लेकर मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि गुरुवार को दक्षिण पश्चिम बिहार के बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद और अरवल में एक दो स्थानों पर, बाकी बिहार में कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इस दौरान नमी युक्त हवाओं से गर्मी से थोड़ी राहत की संभावना है। साथ ही आपको बता दें कि उत्तर पश्चिम बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया और कटिहार में अधिकतर स्थानों पर वर्षा का असर दिखाई पड़ेगा, जबकि दक्षिण बिहार के बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया सहित 19 जिलों में एक से तीन अक्टूबर तक अधिकांश स्थानों पर वर्षा का सिस्टम एक्टिव होगा।
अगली खबर, बिहार से पश्चिम बंगाल भेजी गई एनडीआरएफ की टीम चक्रवर्ती तूफान गुलाब से लोगों को बचाने की तैयारी, छह टीम के 140 अफसर और जवान चलाएंगे ऑपरेशन। जी हाँ, चार महीने बाद एक बार फिर से एनडीआरएफ की टीम को बिहार से पश्चिम बंगाल भेजा गया है। इसी साल के मई महीने में बिहार से बंगाल गई एनडीआरएफ की नौवीं बटालियन की टीम ने चक्रवर्ती तूफान यास से लोगों की जान बचाई थी। प्रभावित इलाके के लोगों को सुरक्षित स्थान तक पहुंचाया था, उन तक कई तरह की सुविधाएं उपलब्ध कराई थी। अब एक बार फिर से पश्चिम बंगाल के लोगों पर एक नए तूफान का खतरा मंडराने लगा है। इस नए चक्रवाती तूफान का नाम गुलाब है। इसका बड़ा असर बंगाल के वर्धमान जिले पर पड़ने वाला है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से एक एडवाइजरी जारी की गई है। इसी के तहत पटना के बिहटा में स्थित एनडीआरएफ के नौवीं बटालियन मुख्यालय से गुरुवार को कुल छह टीम रवाना की गई। अधिकारी और जवान मिलाकर इसमें कुल 140 बचाव कर्मी शामिल है। बड़ी खबर, बिहार में अब पोस्ट ऑफिस से भी मिलेगा रेलवे आरक्षण और तत्काल टिकट, जाने कब से और कब तक ले सकते हैं इस सुविधा का लाभ। जी हां, रेलवे के आरक्षित टिकट पर यात्रा करने वालों के लिए खुशखबरी है। केंद्र सरकार की दो एजेंसी आईआरसीटीसी और पोस्ट ऑफिस के बीच हुए समझौते के आधार पर अब पोस्ट ऑफिस से रेलवे का आरक्षण टिकट मिल सकेगा। पोस्ट ऑफिस द्वारा तत्काल टिकट भी रेल यात्रियों को उपलब्ध कराया जाएगा। जिस पोस्ट ऑफिस में यह सुविधा मिलेगी वहां के कर्मियों को रेल द्वारा प्रशिक्षित किया जा रहा है। आपको बता दें कि अब तक रेलवे स्टेशन या साइबर कैफे आकर रेलवे का टिकट, आरक्षित टिकट कटाने वाले ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को काफी हद तक सुविधा उपलब्ध होगी। ऐसे लोग बिना रेलवे स्टेशन आए या साइबर कैफे पहुंचे अपने पास के पोस्ट ऑफिस से रेलवे टिकट प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल बिहार में लखीसराय में यह सुविधा जल्द उपलब्ध होगी। इसके बाद पूरे राज्य में यह सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। बिहार में जल्द लागू होंगे चकबंदी के नए नियम, जमीन विवाद पर लगेगा लगाम। जी हां, बिहार में खेतिहर जमीन के विवाद को सुलझाने के लिए सरकार बड़ी पहल करने वाली है। अब राज्यों में जल्द ही चकबंदी के जरिए किसानों के अलग अलग जगहों की खेती की जमीन एक जगह की जाएगी। इसके लिए आईआईटी रुड़की से आई टीम ने भूमि सर्वेक्षण का काम पूरा कर लिया है। चकबंदी के जरिए एक तरफ जहां किसानों को काफी फायदा होगा तो वहीं दूसरी तरफ जमीनी विवाद में भी काफी कमी आएगी। आपको बता दें कि जमीन विवाद को जड़ से खत्म करने के लिए बिहार सरकार भूमि सर्वेक्षण का काम करवा रही है और बहुत जल्द चकबंदी कर उन किसानों को एक जगह जमीन का भूखंड उपलब्ध करवा देगी जिनकी जमीन अलग अलग जगह पर है। बड़ी खबर, बिहार में बीडीओ ही देखेंगे पंचायती राज से जुड़े काम, नीतीश सरकार का बड़ा आदेश। हाँ, बिहार में बीते दिनों सरकार ने बीडीओ से पंचायत समिति के कार्यों की निगरानी करने का पावर छीन लिया था। अब नया आदेश जारी करते हुए सरकार ने कहा कि पंचायत समिति के कार्यों की मॉनिटरिंग प्रखंड विकास पदाधिकारी पहले की तरह करते रहेंगे। साथ ही विभाग ने यह भी कहा है कि बीडीओ ही समिति की स्थापना का कार्य देखेंगे।
बड़ी खबर, बिहार देश का पहला महिला कमांडो दस्ता मोर्चा संभालने को तैयार। जी हाँ, बिहार पुलिस की महिला कमांडो ट्रेनिंग के बाद अब अपना दमखम दिखाने को तैयार है। पहली बार किसी राज्य पुलिस में ऐसी महिला कमांडो की फौज बनकर तैयार हुई है, जिसे अर्धसैनिक बल की देखरेख में प्रशिक्षित किया गया है। आपको बता दें कि महिला कमांडो बिहार पुलिस के उन एजेंसियों में अपना दमखम दिखाएंगी जहां तैनाती के लिए किसी भी पुलिस वालों को कड़ी चुनौतियों से गुजरना पड़ता है। इनमें स्पेशल सिक्योरिटी ग्रुप भी शामिल है। एसएसजी मुख्यमंत्री की सुरक्षा की जिम्मेदारी संभालती है, लिहाजा यहाँ तेज तर्रार पुलिस अधिकारी और जवान ही प्रतिनियुक्त होते हैं। एसएसजी के अलावा महिला कमांडो की टीम आतंकी गतिविधियों को रोकने के लिए विशेष तौर पर गठित एटीएस में भी प्रतिनियुक्ति की जाएगी। बिहार पुलिस के स्पेशल टास्क फोर्स का भी ये हिस्सा बनेगी। सीबीएसई दसवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा परिणाम घोषित, CBSE dot government dot in पर फटाफट करें चेक। जी हाँ, सीबीएसई दसवीं कक्षा के कंपार्टमेंटल परीक्षा के नतीजे घोषित कर दिए हैं। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कल यानी 30 सितंबर को सीबीएसई कक्षा 10 कंपार्टमेंटल परीक्षा 2021 का परिणाम आधिकारिक वेबसाइट CBSE result dot N I C dot in और CBSE dot government dot in पर जारी किया गया है। अगली खबर, दो सीटों पर उलझी बिहार की सियासत, राजद कांग्रेस में रस्साकसी, चिराग पासवान को डबल ऑफर। जी हाँ, बिहार की कुशेश्वर स्थान व तारापुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव होने हैं। 30 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे। 2 नवंबर को परिणाम सबके सामने होगा। चुनाव की तारीखों का ऐलान के साथ ही बिहार में सियासत गर्म हो गई है। जनता दल यूनाइटेड दिवंगत विधायक शशिभूषण हजारी के पुत्र अमन हजारी को कुशेश्वर स्थान से टिकट दे सकता है। वहीं तारापुर से राजीव सिंह के नाम पर मुहर लग सकती है। इस तरह से एनडीए के उम्मीदवार तो साफ है, मगर महागठबंधन में रस्साकसी चल रही है। राष्ट्रीय जनता दल ने दोनों सीटों पर दावा कर दिया है तो कांग्रेस ने कुशेश्वर स्थान के लिए प्रत्याशी तय करने को 5 सदस्यीय कमेटी बना दी है। कांग्रेस ने कहा है कि चिराग अगर साथ आए तो अच्छा रहेगा। दूसरी तरफ 2 दिन पहले लोजपा सांसद की राजद नेता से मुलाकात भी हो चुकी है। इधर राजद के नेता लगातार बयान दे रहे हैं कि वो दोनों सीट पर अपने प्रत्याशी उतारेंगे। लालू यादव के दल का कहना है कि वह कुशेश्वर स्थान व तारापुर विधानसभा सीट जीतकर महागठबंधन के खाते में डालना चाहते हैं। अगली बड़ी खबर, पेट्रोल डीजल के बाद अब बिहार में मोबिल हुआ महंगा, जाने कितने बड़े दाम। जी हाँ, महंगाई हर क्षेत्र में बढ़ रही है। पेट्रोल डीजल से परेशान लोगों को अब मोबिल के बड़े दाम परेशान कर रहे हैं। बाजार में वो सस्ते से मोबिल खोज रहे हैं, लेकिन सभी की कीमत 250 से अधिक है। मोबिल के 1 लीटर की कीमत में 50 से 100 रुपये बढ़ चुके हैं। ऐसे में 2 पहिया, 4 पहिया या कोई भी मशीनरी सामान को चलाना महंगा पड़ रहा है। इसका असर ग्राहकों की पॉकेट पर भी पड़ रहा है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में ड्राइविंग टेस्ट के लिए अब नहीं ले जानी होगी अपनी गाड़ी, सौ रुपये का करना होगा भुगतान, एजेंसी देगी अपनी गाड़ी। जी हाँ, अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए जो ड्राइविंग टेस्ट देना होता था उसके लिए किसी भी आवेदक को अपनी गाड़ी नहीं ले जानी होगी। इस झंझट से अब छुटकारा मिलने जा रहा है। बताया जा रहा है कि ऑटोमेटेड ड्राइविंग ट्रैक पर संचालन करने वाले एजेंसी ही ड्राइविंग टेस्ट के लिए बाइक या कार देगी। जानकारी मिली है कि ऑटोमेटिक ड्राइविंग ट्रैक का संचालन करने वाले एजेंसी को परिवहन विभाग ही हर एक आवेदक के बदले सौ रुपये देगा, यानी कि विभाग ही इसका पूरा भुगतान करेगा। आवेदक को कोई अतिरिक्त भुगतान नहीं करना पड़ेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के कर्मचारियों को बड़े महंगाई भत्ता के साथ मिलेगा सितंबर का वेतन, पेंशनर को भी होगा फायदा। जी हाँ, बिहार के सरकारी सेवक को सितंबर महीने का वेतन बढ़े हुए महंगाई भत्ते के साथ मिलेगा। इसमें सत्रह के बदले अट्ठाईस फीसदी महंगाई भत्ता रहेगा। इस बाबत वित्त विभाग के सचिव लोकेश कुमार सिंह ने आदेश जारी कर दिया है। पेंशन पाने वालों को भी इस बढ़ोतरी का लाभ मिलेगा। मालूम हो कि केंद्र सरकार के तर्ज पर राज्य कर्मियों को भी बड़े दर पर महंगाई भत्ता देने का फैसला लिया गया है। यह एक जुलाई से प्रभावी है, लेकिन भुगतान देर से हो रहा है। अगली बड़ी खबर, अक्टूबर में 21 दिन बंद रहेंगे बैंक। यहाँ देखिए छुट्टियों की पूरी लिस्ट। जी हाँ, अक्टूबर महीने की शुरुआत के साथ ही त्योहार की भी शुरुआत हो जाएगी। इसके चलते देश के कई प्राइवेट और सरकारी बैंक बंद रहेंगे। पर्व त्योहार को देखते हुए अक्टूबर में लगभग 21 दिन बैंक बंद रहेंगे। इन छुट्टियों में सेकेंड सैटरडे और रविवार भी शामिल है। जिन लोगों को अक्टूबर में बैंक से जुड़ी जरूरी काम निपटाने हैं उन्हें छुट्टियों की लिस्ट देख लेना चाहिए और अपने काम की प्लानिंग पहले से ही कर लेनी चाहिए। वहीं रिजर्व बैंक के कैलेंडर के हिसाब से अक्टूबर महीने में वीकेंड के अलावा बैंकों की सोलह छुट्टियां पड़ रही है। आपको बता दें कि ये छुट्टियां राज्यों के हिसाब से अलग अलग हो सकती है, क्योंकि स्थानीय पर्व त्योहार को देखते हुए अवकाश निर्धारित किए जाते हैं। और अंत की बड़ी खबर, गेंदबाजों के बाद चमके बल्लेबाज, सांस चेन्नई ने किया प्लेऑफ में क्वालिफाई, पहली टीम जिसने क्वालिफाई किया प्लेऑफ। जी हाँ, आईपीएल 2021 के चौवालीसवें मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को छह विकेट से हराकर प्लेऑफ में अपनी जगह सुरक्षित कर लिया है। इसके साथ ही चेन्नई ने लगातार चौथी जीत दर्ज की है। धोनी एक बार फिर बेस्ट फिनिशर की भूमिका में नजर आए। उन्होंने छक्का जड़कर अपनी टीम को धमाकेदार जीत दिलाया। चेन्नई सुपर किंग्स पहली टीम है जिन्होंने आईपीएल 2021 में प्ले ऑफ में जगह बनाई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार विधानसभा में होने वाले उपचुनाव में कौन सी पार्टी जीतेगी। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।